विश्व में कुस्ती का मान बढ़ाने वाली एक नाबालिक समेत साथ महिला पहलवानों ने WFI की अध्यक्ष ब्रज भूशन पर यौन सोशन के आरोप लगाए थे जिसके खिलाव कारवाई की मांग को लेकर पहलवान दिल्ली में धरने पर बैठे थे लेकिन बुद्वार देर रात पुलिस और पहलवानों की बीच जड़प हो गई जिसमें कई पहलवानों को चोटे आई हैं वहीं विनेश फोगाट के भाई का सर भी पूड़ गया एक नाबालिक समेट साथ महिला पहलवानों ने डबली एफाई की अद्धक्ष ब्रेजभूशन पर यौन शोसन का आरूप लगाये था इसके बाद से ही पहलवान ब्रेजभूशन के गिरफतारी की मांग को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर में धरने पर बैठे हैं वहीं सुप पहलवान संगीता फोगाट और साक्षी मलिक फोटफूर कर रोने लगी और हाथ चोड़ते हुए कहा कि हमारी मदद करिये विनेश ने बताया कि वो पलंग लेने जा रही थी इसी दौरान पुलिस कर्मी ने उनके साथ गाली कलोज और बत्तिमी जी की विनेश ने रोते हु मतिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना यूजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल नियूज आपके हख में आप देख रहे हैं तखल नियूज झाल